Welcome to the GK exam. GK exam में स्वागत है दोस्तों। आज इस वीडियो में बात करेंगे 30 decembar 2019 से संबंधित current affairs के बारे में। इस वीडियो में दोस्तों 30 decembar से संबंधित जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो पढ़ेंगे और इस क्वेश्चन से संबंधित जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम कल का जो क्वेश्चन जो आपसे पूछा था वो पढ़ लेते हैं। हमने क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, निम्नलिखित में से किसी हाल ही में विदेश सचिव नियुक्त किया गया? तो दोस्तों राइट आंसर रहा था हर्षवर्धन श्रृंगला। आप लोगों ने जितने भी कमेंट्स बताए उनमें से 90% से ज़्यादा आंसर आप लोगों के सब सही थे। बाकी बहुत अच्छी तैयारी आप लोगों की। चलिए दोस्तों क्वेश्चन शुरू करते हैं आज का। झारखंड में किसने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है? दोस्तों झारखंड में किसने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है? हेमंत सोरेन। एक नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, हेमंत सोरेन है ये दूसरी बार झारखंड के मुख्यमंत्री बने। कौन सी बार? दूसरी बार झारखंड के मुख्यमंत्री बने। लेकिन दोस्तों हेमंत सोरेन जो बने हैं वो ग्यारहवीं बार ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने। कौन से मुख्यमंत्री बने? ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने। ये दूसरी बार बने खुद, लेकिन ये झारखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री है। ठीक है दोस्तों, और इन्होंने राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने इन्हें इनको गोपनीयता और पद की शपथ दिलाई है। ठीक है दोस्तों, अब थोड़े झारखंड की राजधानी क्या है? रांची। मुख्यमंत्री कौन हो गए? हेमंत सोरेन। और यहाँ के राज्यपाल कौन है? द्रौपदी मुर्मू। तो इस क्वेश्चन से आपको इतने सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानने को मिले। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब दूसरी प्रीमियम तेजस ट्रेन किन शहरों के बीच चलेगी? दूसरी तेजस ट्रेन किन शहरों के बीच चलेगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अहमदाबाद मुंबई। चार नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। अब दोस्तों क्वेश्चन ये भी कि पहली तेजस ट्रेन कहाँ चली? दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहेगा? लखनऊ से दिल्ली के मध्य पहली तेजस ट्रेन चली थी। अच्छा दोस्तों इसका उद्घाटन कहाँ है? अहमदाबाद में। कब होगा? सत्रह जनवरी, सत्रह जनवरी 2020। कहाँ पे होगा? अहमदाबाद में। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कश्मीर के मुद्दे पर ओआईसी की बैठक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कश्मीर के मुद्दे पर ओआईसी बैठक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? राइट आंसर होगा दोस्तों पाकिस्तान में। दो नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। अब दोस्तों ये ये बैठक कौन सा देश बुला रहा है? कौन बुलाएगा? ओआईसी सऊदी अरब। ठीक है दोस्तों, ओआईसी सऊदी अरब। अब बात करते हैं ओआईसी की। ओआईसी का फुल फॉर्म पूरा नाम क्या रहेगा? इस्लामी सहयोग संगठन। इस्लामी सहयोग संगठन। अब दोस्तों ये है कि इसका आयोजन कब होगा? तो दोस्तों इसका आयोजन कब होगा? अप्रैल 2020 में। अप्रैल 2020 में कहाँ होगा? पाकिस्तान में। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको थोड़ा बताता हूँ ओआईसी के बारे में बताता हूँ। ओआईसी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो दोस्तों ओआईसी की स्थापना हुई थी 25 सितंबर 1969 में, 25 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में। अच्छा, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका ओआईसी का मुख्यालय कहाँ पे है? Jeddah Saudi Arab. Jeddah Saudi Arab. अच्छा, ओआईसी के सदस्य देशों की संख्या कितनी है पूछ लिया जाए तो क्या बताओगे? ओआईसी के सदस्य देशों की संख्या है 57, सत्तावन। ठीक है दोस्तों, इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से आपको इतने सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानने को मिले। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब साइबर अपराध को रोकने के लिए किसने नई अंतर्राष्ट्रीय संधि का प्रस्ताव पारित किया है? साइबर अपराध रोकने के लिए किसने नई अंतर्राष्ट्रीय संधि का प्रस्ताव पारित किया है दोस्तों? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त राष्ट्र। तीन नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट हो जाएगा। तो दोस्तों इसका ये जो अंतर्राष्ट्रीय संधि है इसका मसौदा किस देश ने तैयार किया था? दोस्तों इसका मसौदा रूस देश ने तैयार किया था और रूस द्वारा तैयार किए गए इस प्रस्ताव को एक सौ तिरानवे सदस्यीय महासभा ने पारित किया हुआ है। एक सौ, इसके अंदर कुल सदस्य देश कितने हैं? एक सौ तिरानवे देश, वन नाइन्टी थ्री कंट्रीज। ठीक है दोस्तों, अब थोड़ी सी बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र के बारे में। तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945। ये आपको ध्यान रहना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 में। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। मुख्यालय कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। यहाँ के महासचिव का नाम क्या है? Antonio Guterres. Antonio Guterres. और सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 193 कंट्रीज, एक सौ तिरानवे देश है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन से आपको इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानने को मिले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कब से रुपे कार्ड और यूपीआई से लेन देन पर मर्चेंट डिस्काउंट रेट नहीं लगेगा? कब से नहीं लगेगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1 जनवरी 2020। एक नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। ठीक है दोस्तों, अब बात आई है इस क्वेश्चन के अंदर merchant discount rate. Merchant discount rate यानी एम डी आर। ये एम डी आर क्या है? तो दोस्तों ये एम डी आर एक ये बोल सकते हैं कि डेबिट और क्रेडिट कार्ड से जो भुगतान किया जाता है, सुविधा पे लगने वाला जो शुल्क होता है उसको मर्चेंट डिस्काउंट रेट बोलते हैं। या दूसरे माध्यम से बताऊं तो एम डी आर किसी व्यापारी द्वारा, किसी व्यापारी द्वारा ग्राहकों से डिजिटल माध्यम से जो भुगतान स्वीकार करने पर बैंक को जो शुल्क दिया जाता है उसको एम डी आर बोला जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये कब से रहेगा, ये कब से लगेगा? नहीं, 1 जनवरी 2020 से। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन से इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानने को मिले। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है लाइक करना, और जब लास्ट में आप वीडियो पूरा देख लो तो ईमानदारी से बताना कि आपके 10 में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और मैं आपको आज का क्वेश्चन भी पूछूंगा। जो दोस्त नए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पे क्लिक करें, ताकि जैसे हम वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपको मिल जाए। और जब वीडियो खत्म हो जाए दोस्तों इसको आप अपने किसी स्टडी वाले दो ग्रुप में शेयर करना। और आपको ये पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप टेलीग्राम से ले सकते हैं, और टेलीग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हाल ही में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, किनको सम्मानित किया गया है? अमिताभ बच्चन। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो गया अमिताभ बच्चन। अब मैं बता देता हूँ दोस्तों, ये अमिताभ बच्चन को ये, ये वर्ष 2018 का पुरस्कार दिया गया है। वर्ष 2018 का दादा साहेब फाल-, फाल्के पुरस्कार दिया गया। किन्होंने दिया इनको? तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने दिया। किन्होंने दिया? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने दिया। अच्छा दोस्तों, इस दादा साहब फाल्के पुरस्कार इसकी क्यों दिया जाता है, किसके सम्मान में दिया जाता है? तो ये इस सम्मान की स्थापना कब हुई थी? भारतीय सिनेमा के जो पितामह कहा-, कहे जाते हैं धुंजीराज, धुंधीराज गोविंद फाल्के के नाम पे वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया, वहाँ से उन-, उन्नीस सौ उनहत्तर से दिया जा रहा है।
क्या नाम था? भारतीय सिनेमा के पितामह धुंधी राज गोविंद फाल्के जी। कब से दिया जा रहा है? 1969 में उनकी स्थापना, इसके सम्मान में स्थापना की गई थी। अच्छा दोस्तों, इससे पहले कब दिया गया था? ये 2018 गया, तो इससे पहले कब दिया गया? 2017 में। किसको दिया गया? तो दोस्तों अभिनेता विनोद खन्ना जी को दिया गया। किनको दिया गया? विनोद खन्ना जी को। और दो ये मिला अमिताभ बच्चन जी को कब का मिला? 2018 का। ठीक है दोस्तों, कंफ्यूज मत होना, ये 2019 का नहीं है, 2018 का है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। किस मठ के प्रमुख विश्वेश तीर्थ स्वामी जी का निधन हो गया है? किस मठ के प्रमुख विश्वेश तीर्थ स्वामी जी का निधन हो गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पेजावर मठ। दो नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट राइट रहेगा। पेजावर मठ के प्रमुख विश्वेश तीर्थ स्वामी जी, इनका कब हुआ था निधन? 29 दिसंबर को। इनकी उम्र क्या थी? अट्ठासी साल, 88। तो इनका कहाँ हुआ दोस्तों? 29 दिसंबर को उडुपी स्थित श्री कृष्ण मठ में इनका निधन हुआ था। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ पद की अधिकतम आयु सीमा क्या तय की गई है? चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ पद की अधिकतम आयु सीमा क्या तय की गई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पैंसठ वर्ष। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। C D S full form क्या होगी? Chief of defence staff. दोस्तों अभी जैसे सेना प्रमुख है उनके बासठ वर्ष तक रह सकते हैं इस पद पे, या फिर तीन वर्ष का कार्यकाल, दोनों में जो पहले होता है तब तक रह सकते हैं। अब सी डी एस इन पद की कितनी वैल्यू है? तो दोस्तों ये जो फोर स्टार जो जनरल होते हैं उनके चार बराबर होता है, फोर स्टार जनरल के बराबर का सी डी एस का पद होता है। और दोस्तों इस खास बात इस पद की क्या है, सी डी एस का पद से अगर कोई रिटायर होता है तो उसके बाद वो किसी भी सरकारी पद पर नहीं रह सकता है। इस खास बात इसकी यही है, सी डी एस पद से कोई भी पद छोड़ता है उसके बाद किसी भी सरकारी पद पर वो नौकरी नहीं कर सकता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। किस देश के तेज गेंदबाज पीटर सिडल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया? किस देश के? ऑस्ट्रेलिया। एक नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। पैंतीस साल के सिडल ने कितने टेस्ट मैच खेले हैं? सड़सठ टेस्ट मैच खेले और उन्होंने 221 विकेट लिए हैं। सड़सठ टेस्ट मैचों में 221 विकेट लिए। और सिडल ने दोस्तों 2008 में 2008 में भारत के खिलाफ अपना पहला टेस्ट मोहाली में खेला था। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन से इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मिलते हैं। चलिए दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद मैं आपको आज का क्वेश्चन पूछूँगा। किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने महिला विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप में खिताब जीता है? दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोनेरू हम्पी। चार नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का एकदम राइट रहेगा। दोस्तों ये तो पता चल गया किन्होंने जीता है, कोनेरू हम्पी ने, लेकिन किनको हरा के जीता है? तो दोस्तों ये चीन की लेई टिंगजी, चीन की ले टिंगजी को टाई ब्रेकर में हरा के खिताब जीता है। अच्छा दोस्तों, ये कहाँ पे हुआ था ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ लीजिए। भारतीय ग्रैंड मास्टर महिला विश्व रैपिड शतरंज का फाइनल कहाँ पे हुआ? तो ये कहाँ हुआ? रूस के मास्को में। कहाँ? रूस के मास्को में हुआ। अच्छा दोस्तों, हम्पी जो है मौजूदा प्रारूप में रैपिड खिताब जीतने वाली दूसरी भारतीय बन गई। कौन सी भारतीय? सेकंड इंडियन, दूसरी भारतीय बन गई। इससे पहले का किन्होंने जीता? विश्वनाथन आनंद ने। कब जीता? 2017 में। किसने जीता पहला? विश्वनाथ आनंद ने। कब? 2017 में। और दोस्तों ये महिलाओं का है, पुरुषों का खिताब किसने जीता है बता देता हूँ आपको साथ साथ में। पुरुषों का खिताब किसने जीता है? नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन ने, मैग्नस कार्लसन ने जीता है। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन से आपको इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानने को मिले। चलिए दोस्तों आज, आज का क्वेश्चन पढ़ते हैं जो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है राइट आंसर क्या रहेगा इसका। इसरो द्वारा भारत के पहले सोलर मिशन को क्या नाम दिया गया है? इसरो द्वारा भारत के पहले सोलर मिशन को क्या नाम दिया गया है? Aditya L one, Chandrayaan M one, Akash R one या वीर रुद्र एक वन। दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है इसका राइट आंसर क्या रहे। दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करना, जो दोस्त नए चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों स्टडी वाले एक ग्रुप में इसको जरूर शेयर करना। और आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैं टेलीग्राम का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से जाके आप टेलीग्राम डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से हम सारी पीडीएफ वहाँ पे डालते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, जाते आते फिर कहूँगा वीडियो लाइक्स जरूर करना आप लोग जाते आते। तो दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।